Hello everyone, Jacha Bacha Medihelp में आप सबका एक बार फिर से स्वागत है। आज के इस वीडियो में मैं बताने वाली हूँ unwanted 72 tablet के बारे में। इसके और भी कई सारे ब्रांड्स मार्केट में आते हैं, जैसे कि ipill आता है, ऑप्शन 2 आता है, लीवो 72 आता है। तो ऐसे करके और भी कई सारे ब्रांड्स इसके मार्केट में आते हैं। तो unwanted 72 tablet को लेने का सही और इफ़ेक्टिव तरीका क्या होता है, ये tablet कैसे काम करती है, इसका मैकेनिज्म ऑफ एक्शन क्या होता है, इसके side-effects क्या होते हैं, unwanted 72 tablet को लेते समय क्या Precaution लेनी चाहिए, तो आज इस वीडियो में मैं इस tablet के बारे में डिटेल में बताने वाली हूँ। तो वीडियो को पूरा देखिएगा ताकि आपको पूरी जानकारी मिल सके। और अगर आपको ये वीडियो यूज़फुल लगेगा तो इस वीडियो को लाइक करिएगा, अपने फ्रेंड्स के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा ताकि उनको भी इसके बारे में जानकारी मिल सके। तो सबसे पहले तो मैं आप सबको बता दूं कि unwanted 72 tablet एक इमरजेंसी कॉन्ट्रासेप्टिव्स गर्भ निरोधक tablet है, जिसका यूज़ तब किया जाता है जब अनप्रोटेक्टेड इंटरकोर्स होता है या फिर जब आप प्रेगनेंसी को अवॉइड करने के लिए किसी कॉन्ट्रासेप्टिव्स का यूज़ करते हो लेकिन वो कॉन्ट्रासेप्टिव्स फेल हो जाती है। जैसे कि जब आप कॉन्डोम्स का यूज़ करते हो और कॉन्डोम्स रप्चर हो जाते हैं, या फिर आप प्रेगनेंसी को अवॉइड करने के लिए किसी मेडिसिन का यूज़ करते हो और वो मेडिसिन इफ़ेक्टिव नहीं होती है, फेल हो जाती है, तो इन सारे कंडीशन में इस tablet को यूज़ किया जाता है। Unwanted 72 tablet को इमरजेंसी कंडीशन में ही यूज़ किया जाता है। और जैसे कि इसके नाम से पता चल रहा है unwanted 72, यानी कि अनप्रोटेक्टेड इंटरकोर्स करने के 72 आवर के अंदर इस tablet को लेना होता है, तभी ये tablet काम करती है। लेकिन अगर आप अनप्रोटेक्टेड इंटरकोर्स करने के 24 आवर के अंदर इस tablet को ले लेते हो तो ये tablet और भी ज़्यादा इफ़ेक्टिवली काम करती है। तो अनप्रोटेक्टेड इंटरकोर्स करने के बाद इस tablet को जल्द से जल्द ले लेना चाहिए। अगर आप इस tablet को अनप्रोटेक्टेड इंटरकोर्स करने के 72 आवर के अंदर इस tablet को लेते हो तो ये tablet 95% इफ़ेक्टिव होती है। और अगर आप अनप्रोटेक्टेड इंटरकोर्स करने के 24 आवर के अंदर इस tablet को लेते हो तो ये tablet 97 to 98% effective होती है। और अगर आप इस tablet को अनप्रोटेक्टेड इंटरकोर्स करने के 72 आवर के बाद इस tablet को लेते हो तो ये tablet बिल्कुल भी इफ़ेक्टिव नहीं होती है, ये tablet बिल्कुल भी काम नहीं करती है। इस tablet में कोई मेडिसिन नहीं होता है, यह एक हार्मोनल tablet होता है जिसमें लीवोनॉर्जेस्ट्रेल हार्मोन 1.5 mg में होता है। कई महिलाएं प्रेगनेंसी को रोकने के लिए, प्रेगनेंसी से बचने के लिए रेगुलर बेसिस पे कॉन्ट्रासेप्टिव पिल्स का यूज़ करती हैं, जैसे कि माला डी हो गया, तो वो भी हार्मोनल कंट्रासेप्टिव्स भी होता है। लेकिन माला डी में जो छोटी-छोटी टैबलेट्स होती हैं जो रेगुलर प्रेगनेंसी से बचने के लिए ली जाती हैं, उसमें भी हार्मोन्स ही होते हैं, लेकिन उस tablet में लीवोनॉर्जेस्ट्रेल जो हार्मोन होता है उसकी क्वांटिटी कम होती है।
और
इस tablet में unwanted 72 tablet में लीवोनॉर्जेस्ट्रेल की क्वांटिटी ज़्यादा होती है, 1.5 mg होती है। तो इस tablet में जो लीवोनॉर्जेस्ट्रेल 1.5 mg जो हार्मोन होता है वो क्या करता है कि ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन और फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन को बनने से रोकता है। ये दोनों हार्मोन ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन और फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन ओवुलेशन के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं। इन दोनों हार्मोन्स के कारण ओवुलेशन के समय ओवरी से एग रिलीज होता है, अंडाशय से एग रिलीज होता है। तो जब अनप्रोटेक्टेड इंटरकोर्स होता है और इस tablet को लेते हैं तो ये tablet क्या करता है कि ओवुलेशन के समय ओवरी से एग को रिलीज होने से रोकता है, ओवुलेशन को ये tablet रोक देता है। इनकेस अगर ओवुलेशन हो गया है और ओवुलेशन के बाद से अनप्रोटेक्टेड इंटरकोर्स होता है और उसके बाद से इस tablet को लेते हैं तो ये tablet तब क्या करता है कि एग और स्पर्म को फर्टिलाइज होने से रोकता है, एग और स्पर्म के फर्टिलाइजेशन को रोक देता है। और अगर मान लीजिए कि फर्टिलाइजेशन भी हो गया है, एग और स्पर्म फर्टिलाइज भी हो गए हैं, तब ये tablet क्या करता है कि इम्प्लांटेशन को रोकता है। देखिए क्या होता है कि प्रेगनेंसी तब होती है जब आपका फर्टाइल पीरियड होता है, आपका ओवुलेशन का समय होता है और आप अपने ओवुलेशन के समय अपने पार्टनर के साथ अनप्रोटेक्टेड इंटरकोर्स करते हो और अनप्रोटेक्टेड इंटरकोर्स करने के 30 मिनट्स के बाद एग और स्पर्म फर्टिलाइज हो जाते हैं और फर्टिलाइजेशन के बाद से सेल्स डिवाइड होने लगते हैं। पहले दो सेल बनता है, फिर चार सेल बनते हैं, फिर आठ सेल बनते हैं। तो ऐसे करके सेल्स डिवाइड होने लगते हैं और सेल्स का एक बंडल बन जाता है, एक क्लस्टर बन जाता है जिसको कहते हैं ब्लास्टोसिस्ट। तो ब्लास्टोसिस्ट एक एम्ब्रियो होता है, एक भ्रूण होता है। तो फर्टिलाइजेशन के छः से बारह दिन के बाद, कम से कम छः दिन और ज़्यादा से ज़्यादा बारह दिन के बाद फर्टिलाइजेशन के बाद से फैलोपियन से ट्यूब से ये जो एम्ब्रियो होता है, जो भ्रूण होता है, वो ट्रांसफ़र होके यूट्रस में जाके यूट्रस की लाइनिंग के साथ, जिसको कहते हैं एंडोमेट्रियम, तो एंडोमेट्रियम से जब भ्रूण जाके इम्प्लांट होता है, चिपकता है, तो इस प्रोसेस को कहते हैं इम्प्लांटेशन, प्रत्यारोपण। तो प्रेगनेंसी तब होती है जब इम्प्लांटेशन सक्सेसफुल हो जाता है। तो ये tablet क्या करता है, unwanted 72 tablet क्या करता है कि अगर फर्टिलाइजेशन हो गया है उसके बाद से ये इम्प्लांटेशन के प्रोसेस को रोक देता है।
है।
unwanted 72 tablet एक ओ Over the counter medicine है, यानी कि आप इस tablet को बिना डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन के किसी भी मेडिकल स्टोर से, किसी भी फार्मेसी से आप इस tablet को ले सकते हो। इस tablet को लेने से कुछ side effects भी आते हैं और ये side effects इसलिए आते हैं क्योंकि इस tablet में हार्मोन की क्वांटिटी ज़्यादा होती है। तो इस tablet को लेने से जो side effects आते हैं वो ये होते हैं कि इस tablet को लेने से नाउसिया वोमिटिंग की प्रॉब्लम होती है, उल्टी और मतली की प्रॉब्लम होती है। इस tablet को लेने से सर दर्द होता है, इस tablet को लेने से पेट में क्रैम्प होता है, पेट में ऐंठन होती है। इस tablet को लेते समय कुछ बहुत ज़रूरी Precaution लेने की ज़रूरत होती है। तो सबसे पहली जो Precaution लेनी चाहिए वो ये होती है कि जब आप इस tablet को लेते हो और इस tablet को लेने के तीन घंटे के अंदर अगर आपको उल्टी हो जाती है तो आपको जल्द से जल्द इस tablet को दोबारा ले लेना चाहिए। अगर आपको तीन घंटे के अंदर उल्टी हो जाती है तो ये tablet आपके बॉडी में एब्जॉर्ब नहीं होता है, जिससे इसका इफ़ेक्ट नहीं होता। इस tablet को लेते समय दूसरी Precaution ये लेनी चाहिए कि इस tablet को केवल इमरजेंसी कॉन्ट्रासेप्टिव्स के लिए ही यूज़ करना चाहिए। जैसा कि मैंने बताया कि जब आप किसी कॉन्ट्रासेप्टिव्स का यूज़ करते हो और वो फेल हो जाता है तो आप इस tablet को केवल इमरजेंसी कंडीशन में ही यूज़ कर सकते हो। आपको इस tablet को आपको अपने रूटीन में नहीं ले आना है। इस tablet को बार-बार यूज़ नहीं करना चाहिए क्योंकि यह, ये एक हार्मोनल tablet होती है। इस इस tablet में हाई डोज हार्मोन होते हैं जिससे आपके periods इरेगुलर हो जाते हैं। कभी आपके periods जल्दी आ जाते हैं तो कभी आपके periods हमेशा डिले होके आते हैं, तो इससे आपकी फ्यूचर की प्रेगनेंसी में प्रॉब्लम आ सकती है। तो इस tablet को केवल आपको इमरजेंसी कंडीशन में ही इसका यूज़ करना चाहिए। इस tablet को लेते समय तीसरी Precaution ये लेनी चाहिए कि जब आपकी प्रेगनेंसी कंसीव हो जाती है, जब आपका प्रेगनेंसी टेस्ट पॉजिटिव आ जाता है, तो इस tablet को एबॉर्शन के लिए, गर्भपात के लिए नहीं लेना चाहिए। जब एक बार प्रेगनेंसी कंसीव हो जाती है, प्रेगनेंसी लग जाती है, तो उस पर इस tablet का कोई इफ़ेक्ट नहीं होता है, कोई असर नहीं होता है। तो आपको एबॉर्शन के लिए फिर दूसरी मेडिसिन लेनी पड़ती है। इस tablet को लेते समय एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट Precaution ये लेना चाहिए कि इस tablet को लेने के दो से तीन हफ्ते के अंदर अगर आपके periods नहीं आते हैं तो आपको जल्द से जल्द प्रेगनेंसी टेस्ट कर लेना चाहिए ताकि ये कंफर्म पता चल सके कि प्रेगनेंसी है कि नहीं। तो unwanted 72 tablet लेते समय ये सारे Precaution लेने चाहिए। और फ्रेंड्स, लास्ट में मैं आपसे फिर से एक बार यही कहूँगी कि आपको इस tablet को प्रेगनेंसी को अवॉइड करने के लिए डेली बेसिस पे, रेगुलर बेसिस पे बिल्कुल भी यूज़ नहीं करना चाहिए, क्योंकि ये एक हार्मोनल tablet होती है, इसमें हाई डोज हार्मोन होते हैं जिसका इम्पैक्ट आपके हेल्थ पर भी पड़ता है।
तो।
फ्रेंड्स, आई होप कि इस वीडियो से आपको ये जानकारी मिल गई होगी कि unwanted 72 टैबलेट्स को लेने का सही और इफ़ेक्टिव तरीका क्या होता है, इसके क्या Side-effects होते हैं, इस tablet को लेते समय क्या Precaution लेनी चाहिए। तो अगर आपको ये वीडियो थोड़ी सी भी यूज़फुल लगी होगी तो इस वीडियो को लाइक करिएगा, अपने फ्रेंड्स के साथ ज़्यादा से ज़्यादा Share करिएगा ताकि उनको भी इसके बारे में जानकारी मिल सके, और इस चैनल को subscribe करिएगा। इसके अलावा अगर आपको इस वीडियो से रिलेटेड, अपनी हेल्थ से रिलेटेड कोई भी सवाल हो, कोई भी क्वेश्चन हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखिएगा। तो फ्रेंड्स, मिलती हूँ आपसे अगले वीडियो में, तब तक आप अपना ख्याल रखिए। Thank you.